अध्याड़ा में दिव्यांगो विकलांगो पर सरकार कर रही है अत्याचार करनाल 25 मई हर्याड़ा में दिव्यांगो विकलांगो के साथ लगतार अन्याय किया जा रहा है और अन्य राजियों की तरह मूलभूत सुविधाएं जैसे पैंसन, बस पास, बर्यलबे पास हर्याड़ा में 40-30 अपंगता होने के बावजूद भी हर्याड़ा में प्रिदान नहीं की जा रही यह बिचार नैशनलिष्ट कांग्रेस पार्टी के प्रिदेश महामंत्री वा मीडिया पिर्भारी एडवोकेट बिजेपाल ने आज करनाल में आयो जित बिखलांग कल्यार अधिकार सम्तिक के अनिशित कालीन धर्ना में सामिल होने पर कही धर्ना इस्तर पर प्रिदेश प्रिदान चरण सिंग, वकोस अध्यक्ष राजीफ सर्मा, कुडलन आदि ने बिजेपाल एडवोकेट को बताया कि हमारी 18 मांगे हैं जो की जायज है NCP नेता बिजेपाल ने उनकी सारी मांगो को सुनने के बात कहा कि बड़े दुख और दुर्भागे की बात है कि दिव्यांगता अधिनियम बनाने के बावजूद उसको हर्यारा सरकार पूरी तरह लागूर नहीं कर रही उन्होंने कहा कि लोगों को बाई देवा बहाने नहीं अपितु काम चाहिएं एनसीपी हर्याणा के पिर्देश महामंत्री विजेपाल ने मांग की कि दिव्यांगो को जॉब कार्ड बना कर सो दिन का रोजगार मन्रे का स्कीम के तहर गारंटी के साथ उपलब्द कराया जाए और 1995 से रिक्त पड़ा बैक लोंग माननी सुप्रीम कोर्ट के आदिर्सों के अनुसार सीग्र पूरा किया जाए उन्होंने यह भी मांग की कि दिव्यांगता धीनियम को हर्याडा में भी पूर तोर पर लागू किया जाए उन्होंने कहा कि NCP पर अन्याय में दिव्यांगों के साथ खड़ी है और उनकी सभी मांगे सरकार को सीग्र मान कर उन्हें राहत देनी चाहिए